दोस्तो तुसी देख रहे हो YouTube चैनल शब्दा दी दुनिया ते मैं हाँ प्रेम सिंग रहा तड़ा ते आज दी वीडियो वेच मैं तो नो जानकर ही देवाँगा कैसी PFMS वेबसाइड ते Beneficiary 1x1 ते जहां बलक वेच Excel दी फाइल रहीं के मैं अपलोड कर सकदे हां सो जेकर तुसी एज़े तक मेरे YouTube चैनल शब्दा दी दुनिया नो सब्सक्राइब ने कीता ते चैनल नो सब्सक्राइब कर लगो ते नविया वीडियो दे नोटिफिकेशन लई बेल लाइक करनो दबॉना ना पूलो ना ते दोस्तो वीडियो नो शुरू कर दे हां सब तो पहला Master Option वेच जाओ Beneficiary Management ते Add New Beneficiary इस Option ते क्लिक करो यह थे सब तो पहला से Scheme सेलेक्ट करांगे Beneficiary Type ते उस तो बाद वेच सारी Detail फिल करांगे ते Last ते Submit Option ते क्लिक करांगे तो दोस्तो जेकर तुसी एक्सल दी फाइल रहीं बलक वेच Beneficiary अड़ करना जाओंदे हो तो दुबारा Master Option वेच जाओ Beneficiary Management ते Upload Beneficiary इस Option ते क्लिक करो Scheme सेलेक्ट करो Beneficiary Type Students ते Download Template इस Option ते क्लिक करो Template डाउनलोड हो जावेगा इसनो उपन करो ऐसी जो Template डाउनलोड कीता सी उसनो उपन कर रहे हैं सो दोस्तो इस Excel दी फाइल नो आसी बहुत त्यान नार पर आंगे सब तो पहला है Full Name in English Swede वेच विद्यारतिया दे नाम आसी फिल करांगे सो दोस्तो सारी है dummy entries हन इस तो Next Gender So Gender वेच मेल दी जगा M ते फीमेल दी जगा F है लिखांगे उस तो Next है Address ये थे बच्चे दा Address लिखा जावेगा Next है District Next State Country उस तो बाद वेच है Bank Name Next है IFS Code ते Account Number दोस्तो ये थे कोज पोइन्ट में क्लीर करना चूँदा हां जे कर बच्चे दा Account Cooperative Bank दा है ता Cooperative Bank दा Link Access Bank नड़ है So Bank ने वेच जे कर सी Access Bank फिल करके अपलोड करांगे ता File अपलोड नहीं होएगी So इस मन दी दफ्तर ना राब्ता किता गया सी ते उन्हा दा कहणा है कि Cooperative Bank दे Account अड़ नहीं होणगे So Cooperative Bank दे Account असी डिलेड कर दवांगे Next जे कर तो अड़ अकांट पंजाब ग्रामिन बैंक दा है ता तुसी इसनों पंजाब नाशनल बैंक नहीं लेख सकते एथे सी पंजाब ग्रामिन बैंक ही लेखांगे यह थे IFS Code वेच गलती है क्योंकि यह थे ओधी जगाती जीरो है So इसनों Correct कर लवो दोस्तों Bank देनाम वेच IFS Code वेच जब बैंक का अकाउंट वेच कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए दी So यह सारे कॉपरेटिब बैंक दे अकाउंट हान यह सानों डिलीड करने पैणगे दोस्तों लास्ट है अकाउंट यह स्पेशल क्रेक्टर है इसमें उसी डिलीड करांगे क्योंकि इसवेच स्पेशल क्रेक्टर अलाउड नहीं है Format Cell Number to decimal place 0 कर दबो Format Painter यह सारे अकाउंट्स तों सानों स्पेशल क्रेक्टर अटाउना पवेगा सो दोस्तों नेक्स्ट कॉलम तुसी खाली शाड़ सकते हो Save करो इसनों Close करो दोस्तों ज़्यादा जानकार लिए तुसी यह इंस्ट्रक्शन भी पढ़ सकते हो Beneficiary अपलोड कर लई Scheme सेलेक्ट करो Beneficiary टाइप सेलेक्ट करो Choose पहे ते क्लिक करो दोस्तों साथे Total Records 116 ते Valid Records चाउंट सान ते Invalid Records यह बंजा रिकॉर्ड्स हैं यह सारे यह सारे कॉपरेटिव बैंक दे सान सो इनन वसी फाइल वेचो डिलीर कर देता है Choose File ते क्लिक करो File सेलेक्ट करो Open ते क्लिक करो Upload ओप्शन ते क्लिक करो OK ते क्लिक करो Processing हो रही है थोड़ा इंतियार करो ते साथे Recology सक्सेस्पुली कम्प्लीट हो चुके हैं दुबारा Master Option वेच जाओ Beneficiary Management इस ओप्शन ते क्लिक करो Edit Beneficiary Beneficiary Type Student Pending Beneficiary इस ओप्शन ते क्लिक करो ते सर्च करो ते साथे सारे Beneficiary शो हो जणगे ते बैंक वालों इना अनू अप्रूवल मिलोगी अजे बैंक स्टेट स्पेंडिंग है ये थोड़ा सी इना नू एडिट कर सकदे हां ते Beneficiary नू ड्रीट कर सकदे हां तो दोस्तों जेकर वीडियो भी चली जानकर ही चंगी लगे ता वीडियो नू लाइक शेयर ते कमेंट जरूर करना ते साथे YouTube चैनल शब्दा दी दुनिया नू जरूर सब्सक्राइब करो मिर दे हां किसे नवी वीडियो ना ता तक लई Keep Learning, Learn More Thank you